आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वायकोम सत्याग्रह के विषय में, जो कि 1924-25 में केरल के त्रावणकोर रियासत में हुआ था। तो आप लोग हेडिंग डालेंगे वायकोम सत्याग्रह। ये जो वायकोम है ना, ये त्रावणकोर के एक गांव का नाम है जहां से ये सत्याग्रह शुरू हुआ था। इसी कारण से इसको जो है वायकोम सत्याग्रह कहा जाता है। यहाँ पर जो सत्याग्रही थे वो गांधी जी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे यहाँ के लोग, तो उन्होंने जो है इस सत्याग्रह को बड़े ही शांतिपूर्वक ढंग से किया था। 1924 से 25 तक चला था ये सत्याग्रह। कहाँ हुआ था तो केरल, याद रखेंगे, आपसे पूछा जा सकता है vaikom Satyagraha तो केरल। केरल में भी कहाँ, तो केरल में एक रियासत हुआ करता था त्रावणकोर, बड़ा ही धनी था ये त्रावणकोर रियासत, तो यहां पर हुआ था ये vaikom Satyagraha. देखो इसका उद्देश्य, मतलब ये जो vaikom Satyagraha है किस कारण से हुआ था, तो अस्पृश्यता के विरुद्ध, मतलब छुआछूत के विरुद्ध। अस्पृश्यता, जिनको अस्पृश्य समझा जाता है, जो अछूत माने जाते हैं, उनके द्वारा यह सत्याग्रह किया गया था, अस्पृश्यता के विरुद्ध। महात्मा गांधी जी ने अछूतोद्धार आंदोलन शुरू किया था ना, तो यह अस्पृश्यता के विरुद्ध हुआ था। देखो केरल का जो त्रावणकोर रियासत है ना, वहां पर छुआछूत, जाति पाति, इन सब चीजों को बहुत माना जाता था। वहां पर इन सब चीजों के लिए ना उल्टे पुल्टे कानून प्रचलन में थे त्रावणकोर रियासत में। त्रावणकोर रियासत में ही ना एक स्तन कर भी हुआ करता था। स्तन कर मतलब कि ब्रेस्ट टैक्स, जो महिलाएं होती थी उनको जो है अपनी छाती ढकने के लिए टैक्स देना पड़ता था। ये त्रावणकोर के रियासत में वहां का जो राजा था वो इस टैक्स को लगाता था, और ये जो है जो राजा का जो खजाना होता था उसमें ये टैक्स जमा होता था। और ये जो टैक्स है स्तन कर, ये केवल और केवल निम्न जाति की महिलाओं को देना होता था, उन्हीं के लिए ये लागू था। जो उच्च श्रेणी की, उच्च जाति की जो महिलाएं हैं उन पर ऐसा कोई भी कर, कोई भी नियम लागू नहीं होता था। जो निम्न जाति की महिलाएं थी उनको ये कर देना होता था, और जो भी महिला इस कर को नहीं देती थी उसको जो है अपने शरीर के ऊपर वाले भाग को ढकने का अधिकार नहीं होता था, उसको खुला रखना होता था। और इसके विरुद्ध केरल में एक महिला जिसका नाम नंगेली था, उसने जो है इसके विरुद्ध आवाज उठाई। मतलब वो परेशान हो चुकी थी, क्योंकि भाई जो निम्न जाति के लोग थे वो एक तो भाई गरीबी, और वहां का जो राजा है वो इतना खून चूस रहा है, टैक्स भी ज्यादा लेता रहा होगा, जो भू राजस्व वगैरह दूसरे तरह के कर भी लेता रहा होगा। तो जो जनता थी वो गरीब थी, उस पर जो निम्न जाति के लोग थे उन पर बहुत ज्यादा अत्याचार होता था। तो जो नंगेली नामक जो महिला है ये बड़े परेशान हो जाती है जब एक दिन इसके पास ये कर लेने वाला अधिकारी आता है कि तुमने जो है ये कर नहीं दिया है, तुम अपने शरीर को ढक नहीं सकती।
कर दो और उस बाद अपने शरीर को ढको। तो ये बोलती है मेरे पास कुछ नहीं है। वो फिर उससे जबरदस्ती टैक्स वसूल करता है कि नहीं तुमको देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा, नहीं तो तुम जो है खुले घूमो। अब जो नंगेली है ये क्या करती है, अपने स्तनों को ही काट करके उसको दे देती है कि भाई लो, इसी के कारण तुम टैक्स मांग रहे हो, मेरे पास देने को कुछ नहीं है, तुम इसी चीज को लो, ये चीज मेरे पास नहीं रहेगा तो मैं टैक्स भी देना नहीं पड़ेगा। तो वो जो है अपने स्तन को ही काट करके दे देती है। उसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन इसका जो बलिदान है वो बेकार नहीं जाता है, क्योंकि इसके बाद एक तरह की क्रांति हो जाती है और बाद में वहां का जो राजा है, नंगेली जिस जाति की थी उस जाति की महिलाओं को इस कर से मुक्ति मिली, लेकिन दूसरी जाति की महिलाओं को बाद में इससे मुक्ति मिली। इसके अलावा वहां पर ना जो निम्न जाति के पुरुष होते थे उनको हेड टैक्स देना पड़ता था, मतलब कि धड़ के ऊपर ये जो सिर है ये सही सलामत चाहिए तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, जो टैक्स नहीं देगा तो उसका गर्दन काट दिया जाता रहा होगा। तो इस तरह का उल जुलूल टाइप का जो नियम है, कानून है, कर है, वो यहाँ पर त्रावणकोर में देखने को मिलता है। तो वैसे ही यहाँ पर जो है ये जो अस्पृश्यता वाला मामला भी बहुत ज्यादा था। देखो क्या मामला था, त्रावणकोर में जो मंदिर वगैरह होते थे ना, तो मंदिर के आसपास जो सड़क होता था उन सड़कों पर निम्न जाति, जिनको अस्पृश्य समझा जाता था, जिनको लोग छूते नहीं थे, उस टाइप की जाति के लोगों को मंदिर के आसपास जो सड़क होती थी उस तक में गुजरने का अधिकार नहीं होता था। तो वो मंदिर में भला कैसे प्रवेश करेंगे, मतलब कि मंदिर के आसपास के सड़क में उनको चलने का, वहां आने का अधिकार नहीं है, तो वो मंदिर तक कैसे पहुंचेंगे? तो मंदिर तो पहुंच ही नहीं पाएंगे, मंदिर में घुस ही नहीं पाएंगे। तो मामला यहीं से शुरू होता है कि उस सड़क पर इनको चलने नहीं दिया जा रहा है, मतलब कि सार्वजनिक सड़कों का उपयोग करने नहीं दिया जा रहा है। तो ये लोग जो है, अब चूंकि महात्मा गांधी जी एक्टिव हो चुके थे, एक तो भाई असहयोग आंदोलन चल चुका था और जो सत्याग्रह आंदोलन है वो भी काफ़ी सफल हुआ था, चाहे चंपारण हो, खेड़ा हो, वलसाड़ हो या फिर अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन हो। तो अब यहाँ पर जो केरल के जो लोकल नेता होते हैं वो लोग आगे आते हैं। अच्छा, केरल में ना 19वीं शताब्दी में कुछ अछूतोद्धार संबंधी कार्य हुए थे, कुछ नेता जो है आगे आए थे, जैसे कि नारायण गुरु हो गए, एन कुमारन हो गए, इसके बाद K T Madhavan, sorry T K Madhavan, ये सब जो हैं अछूतोद्धार के लिए काम किए थे 19वीं शताब्दी में। नारायण गुरु का नाम स्पेशल आप लोग याद रखेंगे। अब यहां पर ये जो मामला होता है कि जो अछूतों के साथ इस तरह का व्यवहार हो रहा है, सड़क तक में चलने का अधिकार उनको नहीं दिया जा रहा है। तो यहां पर जो केरल के जो स्थानीय नेता होते हैं, कुछ का नाम आप लोग याद रखेंगे, टी के माधवन, टी के माधवन, उसके बाद के आ, के केलप्पन, के केलप्पन, उसके बाद केपी केशव, केपी केशव मेनन। ये तीन नेताओं का नाम आप लोग याद रखेंगे जो कि केरल के थे, कांग्रेस से जुड़े हुए थे ये लोग और महात्मा गांधी की विचारधारा से बहुत ज्यादा प्रभावित थे। तो ये लोग जो है महात्मा गांधी का जो अहिंसा का जो सिद्धांत है, सत्याग्रह का जो सिद्धांत है, उसके द्वारा ये जो त्रावणकोर के जो अस्पृश्य लोग हैं, जिनको अस्पृश्य समझा जा रहा है, उनके लिए लड़ाई लड़ना शुरू करते हैं कि हमको जो है इनका अधिकार दिलवाना है, इनको सड़क पे चलने का अधिकार, इनको मंदिर में प्रवेश करने का अधिकार। तो वहां के लोगों को ये जो है जागरूक करना शुरू कर देते हैं महात्मा गांधी के सिद्धांतों से, महात्मा गांधी जी के विचारों से यहाँ के लोगों को परिचय करवाया जाता है कि आपको जो है सड़क पे चलने का पूरा अधिकार होना चाहिए, मंदिर में प्रवेश का अधिकार होना चाहिए। तो वहां के लोग जो है गांधी जी के विचारों से बड़े प्रभावित होते हैं और बिल्कुल तैयार हो जाते हैं कि हम जो है आप लोगों के साथ हैं। अब यहां पर जो है ये जो वायकोम सत्याग्रह जो नाम रखा गया है, तो ये वायकोम एक गांव था, वायकोम एक गांव का नाम है जो त्रावणकोर में। तो वायकोम गांव के एक मंदिर में 30 मार्च 1924, कब? 30 मार्च 1924, 30 मार्च 1924 को केरल के जो स्थानीय कांग्रेस के नेता होते हैं वो लोग जो है वायकोम गांव में 30 मार्च 1924 वहां का जो स्थानीय मंदिर होता है वहां पर उस गांव के जो अस्पृश्य लोग हैं उनको लेकर के प्रवेश करते हैं। अब वहां ना त्रावणकोर में जो मंदिर वगैरह होते थे ना, वहां पर जो अछूत लोग हैं वो न घुस पाए इसके लिए भी जो है व्यवस्थाएं की गई होती थी। लेकिन ये लोग जो हैं, जो कांग्रेस के जो नेता थे उसमें काफी सारे सवर्ण लोग भी थे, मतलब ऊंची ऊंची जाति के लोग भी थे, ब्राह्मण क्षत्रिय जो भी ऊंची जाति के लोग वो भी इनका साथ दे रहे थे, मतलब इस इन नेताओं में वो भी थे। तो वो लोग और जो अछूत समझे जाने वाले लोग हैं वो सब वो जो हैं उस सड़क में चलते हैं जिसमें इनको चलने की अनुमति नहीं थी। उसके बाद मंदिर में प्रवेश करते हैं। अब भाई जो भीड़ है, अकेला पुजारी दो चार रहे होंगे तो वो कुछ नहीं कर पाते हैं और ये लोग जो हैं उन अस्पृश्य कहे जाने वाले लोगों को मंदिर में प्रवेश करा देते हैं। इस घटना के बाद त्रावणकोर में पूरा हाहाकार मच जाता है। जो उच्च श्रेणी के लोग हैं, जो सवर्ण लोग हैं, वो हल्ला मचाना शुरू कर देते हैं कि इन अस्पृश्य लोगों को हमारे मंदिर में क्यों प्रवेश करवाया, उसको अपवित्र कर दिया, अशुद्ध कर दिया, इस तरह की बातें होने लगती है। और इसी के साथ साथ ये जो वायकोम है, त्रावणकोर का ये जो मामला है कि इस तरह का भेदभाव हो रहा है, तो ये चीजें जो है बाहर भी आती है और देश भर से स्वयं सेवकों का जो दल है वो यहां पर पहुंचना शुरू कर जाता है। जो कांग्रेस के जो स्वयंसेवक दल थे और दूसरे लोग, वो सब यहां पर पहुंचना शुरू कर देते हैं और इस आंदोलन को जो है तीव्र गति से चलाना शुरू कर देते हैं। अब इस समय जो महात्मा गांधी थे वो भी भाई जेल से वापस आ चुके थे। पाँच फरवरी 1924 को ही वो रिहा हो गए थे ना, और ये घटना है 30 मार्च 1924 को। तो महात्मा गांधी जी भी यहाँ का दौरा करते हैं 1925 में। गांधी जी 1925 में आते हैं त्रावणकोर और यहाँ की महारानी से मिलते हैं। यहाँ पर महारानी थी उस समय, तो उससे मिलते हैं और महारानी के साथ ये जो सत्याग्रही है, आंदोलनकर्ता हैं, उनके बीच एक समझौता होता है जिसके तहत जो भी हुआ, आ, मतलब ये जो भेदभाव है आगे नहीं होगा, इस टाइप का समझौता होता है। मतलब एक तरह से लगता है कि भाई आंदोलन सफल हो गया, लेकिन कोई परिणाम नहीं निकला था। लेकिन जो समझौता हुआ, क्योंकि गांधी जी खुद आ गए तो महारानी को थोड़ा सा झुकना पड़ा, वो जो है तैयार हो जाती है समझौता के लिए और ठीक है आप जो चाहते हैं वैसा होगा, इस तरह से वो आश्वासन देती है। लेकिन जैसे ही महात्मा गांधी जी वापस जाते हैं उसके बाद उन लगभग 20 महीने के अंदर 20 महीने के अंदर त्रावणकोर में क्या होता है, ये जो अस्पृश्य लोग हैं ना, इनके चलने के लिए अलग से सड़क बनवा दिया जाता है। मतलब कि जो मामला शुरू हुआ था ना कि इनको सड़क में चलने नहीं दिया जा रहा है, तो इनके लिए जो है अलग से सड़क बनवा दिया जाता है। मतलब सोचो, गांधी जी खुद गए थे, गांधी जी को देख के तो एक बार को वो डर गई, आश्वासन दे दिया ठीक है जैसा चाह रहे हो वैसा होगा। लेकिन गांधी जी वापस गए तो वहां के जो सवर्ण लोग रहे होंगे, जो एकदम रूढ़िवादी टाइप के लोग, तो उन्होंने जो है फिर से महारानी के ऊपर प्रेशर बनाया होगा कि चलो ठीक है वायकोम में ऐसा हुआ, वहां हम लोग शुद्धिकरण कर देंगे, ये वो फलाना ढिमकाना बोले होंगे, इनके लिए आप जो है अलग से ही सड़क बना दो ना, अलग सड़क रहेगा उसी में ये लोग चलेंगे और हम जो है अपना सड़क में चलेंगे। तो आप लोग सोचिए उस समय में जो छुआछूत भेदभाव की नीति किस तरह से देश में बैठी हुई थी कि अस्पृश्य कहे जाने वाले लोगों के लिए अलग से सड़क बनाया गया ताकि वो जो है सवर्णों के साथ सड़क में न चल सके। अच्छा, यहां त्रावणकोर में क्या होता था पता है आप लोगों को? जो सवर्ण लोग है ना, उनका जो सवर्ण लोग थे वो अस्पृश्य लोगों को स्पेशल वहां पर बोला गया था कि वो जो है सवर्ण लोगों से 16 से 32 फीट दूरी बना करके रखें। मतलब 16 से 32 फीट दूरी, मतलब अगर मान लो कोई सवर्ण व्यक्ति है और कोई अस्पृश्य व्यक्ति उधर गुजर रहा है तो वो 16 से 32 फीट, मतलब बहुत लंबा दूरी होता है ना, 16 से 32 फीट, 16 बाई 16 का एक बड़ा सा कमरा होता है, नॉर्मली तो 8 बाई 10 का होता है एक कमरा, तो उससे भी बड़ा या 3 गुना 32 फीट अगर लेंगे तो उतना दूर से चलना होगा उस अस्पृश्य व्यक्ति को। मतलब कि भाई अस्पृश्य व्यक्ति सवर्ण व्यक्ति को स्पर्श कर देगा या निकट से गुजर जाएगा तो पता नहीं उसका क्या पूरा ज्ञान चला जाएगा या क्या होगा पता नहीं, उस जमाने के लोगों की क्या सोच थी। तो तो ये था। तो इस तरह से ये आंदोलन एक तरह से सफल लग रहा था, लेकिन बाद में जो है वहां, क्योंकि भाई वो रियासत था, वहां का अलग ही कानून होता था, त्रावणकोर ये रियासत था, ध्यान रखेंगे, उसका अलग ही कानून चलता था, वो अपने हिसाब से जैसा चाहे वैसा कानून बना सकते थे। जैसे मैंने शुरू में स्तन कर बताया, वो सिर टैक्स, हेड टैक्स बताया, वैसे ही तो यहां पर जो है अस्पृश्य लोगों के लिए अलग से सड़क बना दिया जाता है। तो ये था वायकोम सत्याग्रह, जिसका कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में एक महत्वपूर्ण योगदान था, क्योंकि जो हमारा जो दक्षिण भारत का जो क्षेत्र था वो भी राष्ट्रीय आंदोलन के प्रभाव से अछूता नहीं था। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।